दोस्तों विल्कम तू माई चैनल डाक्टर सरोश मित्रों आज शुगर के विसे में आपको जानकारी देना चाहता हूं मित्रों ध्यान से सुनेगा आज का वीडियो बहुत इंटिस्टिंग है कहीं जानकारी से दूर ना रह जाया आप मित्रों सुगर महामारी का रूप लेता जा रहा है दिस का हुआ सुगर की चप्रे तुम्हें आशानी जा रहा है माना मित्रों आप दाए दू शुगर के सिकार हो गये पहला इसका जिन्निदार दुनिया मानती है बेंकियाश को लेकिन मैं मानता हूँ ब्यूट्री ग्लेंड को क्योंकि सारे हार्मोन का कंट्रोलर तो ब्यूट्री ग्लेंड ही है जब ब्यूट्री ग्लेंड डिस्टर्ब होगा तब आपके पहिंकियाश को प्रियाथ मात्रा में हार्मोन नहीं दे पाएगा तब आपका प्रेंटिया जो अलीवर दू ढूरे लोडिस्टर हो गए तो शरीर को प्रयाउक मात्रा में इन्सुलीन नहीं मिल पा रहा है तो जो आप खा रहे हैं वह आपके ब्लड में जमाव मैं क्योंकि उसकी खपत करने वाला धीला है इदर जीव का श्वात, लाइप इस्टाइल, नौकरी पेसा के चक्र में आप सारी इल्ग स्रम भी ने कर पा रहे हैं अगर आप बैदल ज्यादा चले या यूगा करें तो हमारे सरीर में सुबर जो है उसकी खपत होती रहेगी मित्रों जब खपत होगी तो ब्लड में गंदगी नहीं जमेंगी और आपकी तिकनी लीवर सुरचीत रहेगा मित्रों अगले वीडियो में मैं आपको शूगर नार्मल हुआ ख़त करने की प्राचिंग पत्थती बताएंगे अगर आप अपना लिये तो शूगर ही नहीं शूगर तो कुछ नहीं है आप फिर अपने आपको इवाफ होने का सारा शुक उठा पाएंगे मित्रों और सरीर की सर्विस की उम्र में कितने समय में कराना है या सरीर सर्विस कैसे की जाती है अगर आप संजोग वस हार्ड डिजीस से बीडित हैं या किद्नी से तो आप कमेंट मित लिए ततकाल मैं उसका समाधान करूँगा क्योंकि शुगर का जो भी पेशिessee होता है जब गंदगी बलड में आती है तो हार्ड डिजीस होने होना है गिद्नी इंफयक्सन होने होना है तो मित्रों मेरे चैनल को शेयर करें लैक करें सब्सक्राइज करें आपके ठीक होने पर मुझे खुशी मिलेगी मित्रों नमस्का वारो